यूट्यूब के लेटेस्ट वीडियोज, ब्रेकआउट स्टॉक्स और जो कुछ भी मैं यहाँ शेयर नहीं कर पा रहा हूँ, साथ साथ stock market के लेटेस्ट न्यूज के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। साथ ही साथ आप टेलीग्राम पे स्टॉक बाजार ओरिजिनल सर्च करें और इस तरह का कुछ आइकन दिखेगा, उसे ज्वाइन कर लें।
नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल stocks bazaar में। इस वीडियो में हम बात करेंगे nifty कल किधर मोमेंटम कर सकता है, banknifty का मोमेंटम क्या हो सकता है, साथ साथ किस स्टॉक्स में आप ट्रेड कर सकते हैं, इन सारी बातों को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम चार्ट देख लेते हैं nifty का। तो देखिए, nifty काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। यहाँ पर गैप डाउन ओपन हुआ था, गैप डाउन ओपन होने के बाद फिर से यहाँ पर कल जो है गैप अप ओपन हुआ था और आज भी गैप अप ओपन हुआ है। तो आज भी एक बुलिश कैंडल बना है जो कि नॉर्मल बुलिश कैंडल है, कोई स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल नहीं है, एक नॉर्मल बुलिश कैंडल है। लेकिन अभी भी nifty काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और अपने गैप को लगभग फिल कर चुका है। यहाँ पर जो गैप डाउन हुआ था उसको लगभग फिल कर चुका है, थोड़ा सा पॉइंट बचा है। तो यहाँ पर जो गैप डाउन ओपन हुआ था 17,465 के नीचे हुआ था, जबकि ये लगभग 17,400 पहुंच चुका है। तो मात्र 60 से 65 पॉइंट बचा हुआ है जिसको फिल करना है nifty को। तो हो सकता है कल nifty इस यहाँ पर गैप अप ओपन हो तो इस गैप को भी फिल कर सकता है। फिर यहाँ से रेजिस्टेंस फेस करके ये नीचे भी आ सकता है। कल जो है मार्केट कैसे ओपन होता है इसको देखना पड़ेगा और मार्केट ओपन होने के बाद किस तरह से प्राइस एक्शन अपना बनाता है उसको भी देखेंगे। banknifty की बात करें तो देखिए, banknifty जो nifty के कंपैरिजन में काफ़ी वीक है, क्योंकि यहाँ पर banknifty भी गैप अप ओपन हुआ कल भी, और आज banknifty जो है फ्लैट ओपन हुआ। थोड़ा सा यहाँ पर गैप अप ओपन हुआ था थोड़ा सा, और फिर यहाँ पर नीचे आया, अपने गैप को फिल किया और फिर banknifty और वापस गया। लेकिन अभी भी banknifty को अपना गैप फिल करना बाकी है। मतलब nifty स्ट्रॉन्ग है जबकि banknifty nifty के कंपैरिजन में उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। कल रेड कैंडल बनाया था, आज थोड़ा सा ग्रीन कैंडल बनाया, बुलिश कैंडल बनाया, जो कि बिल्कुल ही नॉर्मल बुलिश कैंडल है। तो कुछ खास स्ट्रेंथ यहाँ banknifty में हमें देखने नहीं मिल रहा है। अब हम चलते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर। तो देखिए, ये 15 मिनट का टाइम फ्रेम है। तो nifty जो है जैसा कि गैप जो फिल करना बचा हुआ है, तो ये छोटा सा एक गैप बचा हुआ है जिसको nifty को फिल करना बचा हुआ है। तो ये गैप कल यहाँ ओपन होता है तो ये फिल हो सकता है। अब बात करें nifty का मोमेंटम कल किधर होगा, तो nifty जो है अगर कल गैप ओपन हो जाता है तो हो सकता है यहाँ पर थोड़ा सा ये साइडवेज मोमेंटम करे। साइडवेज मोमेंटम करने के बाद फिर किसी एक डायरेक्शन में ये मूव कर सकता है। तो यहाँ पर अगर ये गैप अप ओपन हुआ तो थोड़ा सा यहाँ पर हो सकता है ये साइडवेज मूव करे। मूव करने के बाद अगर नीचे ये जो रेंज बनाएगा, इस रेंज को नीचे ब्रेक करता है, थोड़ा सा हमें नीचे का मोमेंटम जो है काफ़ी कम देखने मिलेगा। अगर ये ऊपर थोड़ा सा रेंज बना करके ऊपर ब्रेक करता है तो हमें एक मोमेंटम मिल सकता है। सबसे बेहतर होगा कि ये nifty फ्लैट ओपन हो। फ्लैट ओपन होने के बाद अगर ये इस रेंज को ऊपर ब्रेक करता है तो अच्छा खासा मोमेंटम हमें ऊपर देखने मिल सकता है। बात करें नीचे के मोमेंटम का, नीचे कुछ खास मोमेंटम आपको अभी देखने नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पर nifty देखिए यहीं से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। कल साइडवेज रहा था, आज यहाँ पर nifty जो है काफ़ी ज़बरदस्त रैली किया है ऊपर की ओर। तो थोड़ा सा हमें वीकनेस तब देखने मिलेगा जब nifty 17,300 को क्रॉस करता है। जब इसको ऊपर से यहाँ पर फ्लैट ओपन होने के बाद क्रॉस करेगा तो थोड़ा सा मोमेंटम हमें नीचे देखने मिल सकता है। अगर काफ़ी ज़्यादा गैप अप या गैप डाउन हो गया तो फिर खास मोमेंटम हमें देखने नहीं मिलेगा। तो अभी जो nifty का चार्ट है वो हमें बता रहा है कि कुछ खास मोमेंटम अभी चार्ट पे नहीं दिख रहा है। न्यूज बेस्ड अगर कोई न्यूज़ आ जाता है, कोई ग्लोबल सिनेरियो ऐसा हो जाता है, उसके आधार पर कोई भी बड़ा मोमेंटम किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है। तो यहाँ पर हम जो चार्ट पर डिस्कस कर रहे हैं, चार्ट पर कोई भी बड़ा मोमेंटम बनता हुआ अभी nifty में हमें देखने नहीं मिल रहा है क्योंकि ऑलरेडी nifty मूव कर चुका है। तो यहाँ पर एक दिन हमें थोड़ा सा साइडवेज मोमेंटम देखने मिलेगा, चाहे अपर साइड थोड़ा सा देखने मिले यहाँ पर एक रेंज में साइडवेज मोमेंटम, या डाउन साइड थोड़ा सा यहाँ पर साइडवेज मोमेंटम देखने मिले। न्यूज बेस्ड कभी भी कोई भी बड़ा मोमेंटम आ सकता है मार्केट में। तो nifty में हमें खास मोमेंटम अभी कुछ दिख नहीं रहा है। तो जो सपोर्ट रीजन होगा वो 17,300 होगा अभी फिलहाल nifty के लिए। रेसिस्टेंस रीजन होगा वो 17,460 का होगा, 450 का ये रेसिस्टेंस रीजन का काम करेगा। तो इसी में फिलहाल जो है nifty ट्रेड कर सकता है। तो कल किस तरह से प्राइस एक्शन बनाता है उसके अनुसार हम डिस्कस करेंगे। अब बात करें यहाँ पर banknifty का, तो देखिए banknifty कुछ खास आज मोमेंटम किया नहीं है, लेकिन जो लास्ट our है, देखिए लास्ट our में काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर कैंडल बनाया है जो कि बुलिश कैंडल है, लेकिन जो क्लोजिंग है ये 800 के आसपास हुआ है। तो अगर क्लोजिंग ये 900 के आसपास होता तब तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल था, लेकिन ये जो कैंडल है क्लोजिंग बेसिस ये 800 के आसपास हुआ है। तो ये एक आपको डोजी कैंडल दिखेगा चार्ट पर अगर हम क्लोजिंग बेसिस कहें। अगर ये डोजी कैंडल है तो banknifty हो सकता है यहाँ पर कल फ्लैट ओपन हो या थोड़ा सा गैप अप भी ओपन हो, तो कुछ खास हमें देखने नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पर एक गैप क्रिएट है, इस गैप को भी फिल नहीं किया है। साथ ही साथ यहाँ पर ये रेसिस्टेंस लेवल का काम करेगा। ये जो पॉइंट है, ये जो रीजन है वो सप्लाई रीजन का काम करेगा जो कि है 37,000 से 37,100। तो 37,000 एक साइकोलॉजिकल लेवल है, इसको क्रॉस करने के बाद अगर इसके ऊपर banknifty सस्टेन करता है तो हमें ऊपर का मोमेंटम जो है फिर वो 37,000 से 37,250 तक देखने मिल सकता है। तो फिलहाल ऊपर का साइड भी जो है banknifty का वो काफ़ी रिस्ट्रिक्टेड है, मतलब काफ़ी छोटा एक रीजन है जिसमें मोमेंटम banknifty कर सकता है। अगर बात करें नीचे का, तो नीचे भी कोई खास स्पेस अभी नहीं है। यहाँ पर अगर banknifty फ्लैट ओपन होता है तो हमें नीचे यहाँ तक का मोमेंटम देखने मिल सकता है जो कि है 36,660 तक का।
तो 36,660 ये इसका यहाँ पर सपोर्ट रीजन का काम करेगा, क्योंकि ये पहले एक रेसिस्टेंस रीजन का आज काम कर रहा था। banknifty जो है पूरी तरह से डाउनवर्ड मोमेंटम देखने तब मिलेगा जब ये इस लेवल को ब्रेक करेगा, जो कि है 36,500। 36,500 के लेवल को ब्रेक करता है तो हम आसानी से 36,000 तक आ सकते हैं। तो 36,500 का लेवल जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। अगर नीचे के साइड हम मोमेंटम देखते हैं, एक बड़ा मोमेंटम हो 400-500 पॉइंट्स का। अभी किस तरह से आप ट्रेड करेंगे, जैसे देखिए यहाँ पर ये रेसिस्टेंस रीजन था, आज इस रेसिस्टेंस के ऊपर क्लोज हुआ, यहाँ पर गैप अप जो थोड़ा सा क्लोज हुआ उस गैप को फिल किया banknifty, फिर वापस ऊपर चला गया। तो यहाँ पर देखिए एक सपोर्ट क्रिएट किया ये, तो जैसे आप यहाँ पर सपोर्ट क्रिएट किया, यहाँ पर फिर से एक छोटा सा स्मॉल रेंज बनाया, मतलब एक जो हम बॉक्स कहते हैं वो बॉक्स बनाया और इसको इस रेंज को ऊपर की ओर ब्रेक किया। जैसे इस रेंज को ऊपर की ओर ब्रेकआउट दिया तो आप यहाँ पर बाय करके सी को चल सकते थे। अच्छा खासा यहाँ पर आपको एक्सपायरी के दिन आपको यहाँ पर प्रॉफिट मिल जाता, या आप यहाँ पर नीचे के पी को सेल कर सकते थे। इसके नीचे के जितने भी पी है तो यहाँ पे भी आपको लगभग सारे के सारे प्रीमियम जो आपके प्रॉफिट हो जाते। तो अब कल देखना है यहाँ पर कोई रेंज बनाता है, रेंज बनाने के बाद उस रेंज को नीचे की ओर ब्रेक करता है तो आप ऊपर के सी को सेल करेंगे। अगर रेंज बनाने के बाद रेंज को ऊपर की ओर ब्रेक करता है तो नीचे का जो पी होगा उसको सेल करेंगे। अगर कोई बड़ा गैप अप या गैप डाउन हो जाता है तो फिर यहाँ पर ट्रेड करना थोड़ा सा आपको मुश्किल हो सकता है। अभी जो सिनेरियो है मार्केट में कोई बड़ा मोमेंटम हमें आता हुआ देखने नहीं मिल रहा है। तो जैसे कल मार्केट का कोई स्ट्रक्चर बनता है तो कल फिर हम डिस्कस करेंगे। तो अब देख लेते हैं कौन से स्टॉक्स में आप ट्रेड कर सकते हैं। जैसे पॉलीकैब है, काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन बना है, अपने ऑल टाइम हाई पर यहाँ पर ब्रेकआउट ये दे चुका है। तो कल अगर यहाँ से ऊपर निकलता है जो कि 2755 के ऊपर, तो आप इसको बाय करके चल सकते हैं। जस्ट यहाँ पर आपको 1% का टारगेट रखना है और स्टॉप लॉस जो रखना है आपको यहाँ पर 2740 रुपये के नीचे अपना स्टॉप लॉस रखना है। 15 रुपये का स्टॉप लॉस होगा, उसके कंपेरिजन आप 30 रुपीज़ का टारगेट लेके चल सकते हैं। तो 1:2 का यहाँ पर होगा जो कि काफ़ी बेहतरीन होगा। 1% का अप्रॉक्स टारगेट हो जाएगा आपका, तो काफ़ी बेहतरीन है। इस स्टॉक को आप ट्रेड कर सकते हैं, काफ़ी वॉल्यूम सपोर्टेड है। तो यहाँ पर ब्रेकआउट मिलता है, मतलब यहाँ से मोमेंटम करता है ऊपर, तो आप इसको बाय करके चल सकते हैं। फिर अगला है जुबिलेंट फूड। ये जुबिलेंट फूड भी आज काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर मोमेंटम किया है। तो कल अगर इसके ऊपर निकलता है ये 602 रुपये के ऊपर निकलता है तो आप इसको बाय कर सकते हैं, टारगेट 612 रुपये के लिए। फिर जो इसमें नेक्स्ट टारगेट आप इसको पोजीशन बेसिस अगर लेके चलते हैं तो 627 रुपये का टारगेट लेके आपको चलना है। यहाँ पर जो टारगेट होगा आपका आज का जो क्लोजिंग है इसके नीचे, तो आप 594 रुपये का स्टॉप लॉस लेकर आपके चल सकते हैं। जब ये 602 को क्रॉस करेगा तब जाकर के आपको बाय करना है। 594 रुपये का आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर रिस्क रिवार्ड आपको मिलेगा। तो इस स्टॉक को भी आप बाय कर सकते हैं जब मार्केट में तेजी होगा। अगर मार्केट कल कहीं निगेटिव सेंटिमेंट दिखाता है तो कौन से स्टॉक को आप सेल कर सकते हैं। तो देखिए सेल करने में जो सबसे पहला स्टॉक है वो है पीवीआर। आप पीवीआर को सेल कर सकते हैं। देखिए आज वीकनेस इसमें देखने मिला था, तो अगर ये इसके नीचे निकलता है जो कि है 1775 रुपये के नीचे निकलता है तो आप इसको सेल करेंगे PVR को। और टारगेट जो इसमें आप लेके चलेंगे, पहला 1% टारगेट आपको ले चलना है 17 रुपीज़ का, 18 रुपीज़ का टारगेट। और आपके यही 1% के टारगेट के आसपास यहाँ पर सपोर्ट रीजन भी है, देखिए, जो कि है 1756 रुपये का। तो ये बस इसी टारगेट को लेके चलिए, 1% के आसपास ही है ये टारगेट। और स्टॉप लॉस जो रखना है वो आपको रखना है 1787 रुपये का स्टॉप लॉस रखना है 1787 के ऊपर। तो इसको आप सेल कर सकते हैं। अगर मार्केट में निगेटिव सेंटिमेंट दिखता है तो सेल करके चलेंगे, नहीं तो जो स्टॉक्स बाइंग में दिए हैं उस स्टॉक में आप ट्रेड करेंगे। वहीं सेल करने वाले स्टॉक्स में एक और है ग्लेनमार्क फार्मा, इस स्टॉक को भी आप सेल कर सकते हैं। ये भी आप देखिए वीकनेस दिखाया है, अगर ये कल 452 रुपये के नीचे निकलता है तो आप इसको सेल करेंगे विथ स्टॉप लॉस ऑफ 455 के ऊपर के स्टॉप लॉस रखना है। और यहाँ पर आप जो टारगेट रखेंगे पहला 1% का, दूसरा टारगेट आपको 445 का लेके चलना है। तो काफ़ी यहाँ पर बेहतरीन आपका रिस्क टू रिवार्ड रेशियो है, आप इस स्टॉक को भी सेल कर सकते हैं अगर मार्केट में निगेटिविटी दिखता है तो। अगर मार्केट का सेंटिमेंट बुलिश रहता है तो आप बाइंग वाले स्टॉक्स में ट्रेड करेंगे और मार्केट का सेंटिमेंट निगेटिव रहता है तो आप सेल वाले स्टॉक्स में ट्रेड करेंगे। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और ऐसे ही बेहतरीन एजुकेशन इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।